हेलो बच्चों, मैं दीपेंद्र सिंह आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। आज हम लेके आए हैं जो बच्चे प्रमोट होकर क्लास इलेवेंथ से ट्वेल्व की पढ़ाई करने लगे हैं या जो पढ़ रहे हैं, और जो क्लास ट्वेल्व में पढ़ रहे हैं उनके लिए physics class twelfth की स्टार्टिंग से चालू कर रहे हैं। जो ट्वेल्थ में है, कक्षा बारह में बच्चे पढ़ रहे हैं, उनके लिए न्यूमेरिकल की सीरीज डाल ही रहे हैं, क्योंकि इस समय विद्यालय सभी कोविड नाइन्टीन या ओमिक्रॉन वायरस के कारण सभी बंद चल रहे हैं और इस समय सर्दियों के कारण आप सबकी अधिकतर कोचिंग भी ऑफ चल रही है। तो आप लोग घर में पढ़ाई करते रहें, इसके लिए हम आपके लिए लेके आए हैं ऑनलाइन क्लासेस। इसका हम उम्मीद करते हैं आप सभी लाभ उठाएंगे, और यदि इससे आपको फ़ायदा मिल रहा है तो कृपया करके इस वीडियो को लाइक कर दिया करें, अन्य दोस्तों को शेयर कर दिया करें, जिससे क्या हो, जब आप लाइक करते हैं तो हमें थोड़ा अच्छा लगता है और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाने का की इच्छा होती है। ठीक है, तो देखो अब इसमें इसको फिजिक्स को कैसे पढ़ना है, इसको पहले तरीका समझ लीजिए कि हम पढ़ाएंगे कैसे और आप पढ़ेंगे कैसे। हम क्या करेंगे, जैसे इस तरफ एक हेडिंग डालेंगे, इस तरफ हेडिंग डाल ली हमने वैद्युत, तो यहाँ हम थ्योरी नहीं लिखेंगे। थ्योरी क्या होगी, आपको बगल में स्क्रीन में दिखेगी, ठीक, जो वीडियो आप देखेंगे तो बगल में स्क्रीन में आपको दिखेगी, और थ्योरी आप उससे नोट करेंगे, वीडियो को पॉज करके अपनी फेयर में नोट करते जाएंगे। और बाकी यहाँ पे हम क्या करेंगे, उसके बारे में एक्सप्लेन करेंगे कि जो थ्योरी होगी उसी को हम समझाएंगे, जिससे आपको समझ में भी आ जाए। तो आप इस प्रकार आप पढ़ाई करेंगे। ठीक है, तो पहली हेडिंग बढ़ते हैं हम लोग, देखते हैं कि वैद्युत स्थिति की लेसन वन जो है वो आपका है वैद-, स्थिर वैद्युत, और इकाई का नाम है वैद्युत स्थिति, स्थिर वैद्युतिकी या वैद <coughs> विद्युत स्थितिकी। तो देखो सबसे पहले समझते हैं कि विद्युत स्थितिकी क्या होती है। विद्युत स्थितिकी, तो समझिए वैद्युत स्थितिकी क्या होती है। विद्युत स्थितिकी क्या होती है, विज्ञान की यह वह शाखा है, ये क्या है, ये एक प्रकार की विज्ञान की शाखा है, विज्ञान की क्या है, शाखा है। इसमें हम लोग क्या करते हैं कि स्थिर आवेशों का अध्ययन करते हैं, स्थिर आवेश का अध्ययन करते हैं। सबसे पहले तो यूनिट बात करते हैं इकाई फर्स्ट की जो है स्थिर विद्युत की, और इसमें चार चैप्टर मिलेंगे। सबसे पहला मिलेगा आपको वैद्युत आवेश तथा वैद्युत क्षेत्र, सेकंड मिलेगा गॉस की प्रमेय, तीसरा मिलेगा वैद्युत विभव, और तीसरा मिलेगा इलेक्ट्रिक कैपेसिटेंट या वैद्युत धारिता या संधारित्र। तो इसमें स्थिर आवेश का अध्ययन किया जाता है, मतलब जैसे ये आवेश है और ये आवेश किसमें होना चाहिए, विराम अवस्था में होना चाहिए। तो इसके कारण जो इसके प्रभाव के कारण दूसरे प्र-, आवेश पर क्या प्रभाव होगा, इसके कारण जो वैद्युत विभव उत्पन्न होगा वो कैसे होगा, वैद्युत द्विध्रुव क्या होते हैं, मतलब जितना भी हम इसमें पढ़ेंगे वो सभी क्या होंगे, स्थिर आवेश के कारण होंगे। अब इसकी परिभाषा कैसे याद करना है, स्क्रीन में आपको दिख रहा होगा बगल में कि इसकी परिभाषा, लेकिन फिर भी आपको याद करने का तरीका क्या है कि स्थिर से आपको पता चल रहा है विद्युत स्थितिकी, तो स्थित से पता चल रहा है कि जो स्थिर अवस्था में हो। तो जब आवेश क्या हो, विज्ञान की वह शाखा जिसमें हम स्थिर आवेश का क्या करते हैं, अध्ययन करते हैं, स्टडी करते हैं, क्या कहलाता है, वैद्युत स्थितिकी कहलाता है। ये हो गई वैद्युत स्थितिकी की परिभाषा। इसके बाद जो सेटिक सेकेंड हेडिंग है आपकी वो है विद्युत। विद्युत क्या होता है, विद्युत क्या है? तो देखो यह विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम क्या करते हैं, आवेश तथा आवेशित वस्तुओं के प्रभावों का अध्ययन करते हैं। उसमें तो हम आवेश के बारे में अध्ययन करेंगे। विद्युत में हम लोग आवेश तथा आवेश क्या हो गए, उसके कारण उसके जो प्रभाव होंगे, प्रभाव का मतलब जैसे वैद्युत वैद्युत आवेश के कारण जो आकर्षण बल होता है, प्रतिकर्षण बल होता है, कूलाम की नियम की सहायता से पढ़ेंगे। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, ये हम लोग इसके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, इनके आवेशों से संबंधित अध्ययन तथा धारा विद्युत, इस टाइप के ये सब हम पढ़ेंगे और इसको समझेंगे कि ये क्या होता है। थ्योरी जो परिभाषा है, डेफिनेशन, वो आपको बगल में स्क्रीन में दिख रही होगी, आप इसके सहायता से आप नोट कर सकते हैं। अब देखिए, समझिए मूल आवेश, सॉरी आवेश क्या होता है, वैद्युत आवेश। तो देखो वैद्युत आवेश जो होता है इसको समझेंगे तो ये क्या होता है, किसी पदार्थ का मौलिक गुण है या मूल गुण है। मूल गुण का मतलब होता है कि ये किसी पदार्थ में अत्यंत सूक्ष्म, इसको इससे छोटा रूप में डिवाइड नहीं किया जा सकता आवेश को। जैसे द्रव्यमान होता है, द्रव्यमान प्रत्येक पदार्थ का मौलिक गुण है, उसी प्रकार से जो आवेश होता है वह उसी पदार्थ का मूल गुण होता है। ठीक है, अब देखो क्या होता है, तो ये वैद्युत आवेश जो है वो किसी पदार्थ का मूल गुण है या मौलिक गुण है, और <clears throat> ये जो होते हैं जिसके कारण पदार्थ क्या करता है, एक दूसरे पर बल आरोपित करता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए समझिए कि दो आवेशित वस्तुएँ हैं, जैसे ये है, इससे एक पेन है, इससे हम क्या करेंगे कि नॉर्मली अगर हम छोटे-छोटे कागज़ के टुकड़ों को आकर्षित करेंगे नहीं होगा। इसको हम बालों में रब कर लें, बचपन में आपने प्रयोग किया भी होगा, बालों में रब कर रहे हैं, फिर कागज़ के छोटे-छोटे टुकड़ों को आकर्षित करें तो क्या होते हैं, आकर्षित होते हैं। तो इसको रगड़ने के कारण इसमें कौन सा गुण आ गया, जो आकर्षण का गुण आ गया, यही क्या कहलाता है, आवेश कहलाता है। तो इसका एक गुण क्या कहलाता है, आवेश कहलाता है। आवेश जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है धनात्मक आवेश और दूसरा, दूसरा होता है ऋणात्मक आवेश। थ्योरी आपको वीडियो को रोक के बगल में जो लिखी हुई है उससे लिखना है। तो ये हो गया धनात्मक और ऋणात्मक। अब याद करना है कि जो समान प्रकार के आवेश होते हैं वो एक दूसरे को क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं, और जो विपरीत प्रकार के आवेश होते हैं, विपरीत प्रकार के आवेश वो क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं, एक दूसरे को आकर्षित करते हैं।
तो आवेश की परिभाषा क्या हुई? किसी आवेश किसी पदार्थ का वह मूल गुण है जिसके कारण पदार्थ क्या करते हैं, एक दूसरे पर आवेशित पदार्थ एक दूसरे पर बल आरोपित करते हैं, छोटे इनमें छोटे छोटे टुकड़ों को अपनी ओर आकर्षित करने का गुण आ जाता है। आवेश कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, एक होता है धनात्मक और दूसरा होता है ऋणात्मक। इनमें क्या होता है, जो लाइक चार्ज होते हैं, मतलब समान प्रकार के जो चार्ज होते हैं, आवेश होते हैं, वो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। जैसे प्लस प्लस एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेगा और माइनस माइनस एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे। जबकि विपरीत प्रकार के आवेश, मतलब जैसे प्लस माइनस या माइनस प्लस, ये एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। इसके बाद देखो आवेश का जो मात्रक होता है, इसका जो मात्रक है वो मात्रक इसका होता है कूलाम, और जो मूल मात्रक होता है, मूल मात्रक, मूल मात्रक, क्योंकि देखो आवेश क्यू क्यू बराबर होता है आई इंटू टी, आई है धारा और टी है समय, और धारा का मूल मात्रक होता है एम्पियर और समय का होता है सेकंड, तो इसका मूल मात्रक जो होता है वो होता है एम्पियर प्रति सेकंड। इसकी आवेश की अगर हम लोग वीमा की बात करें तो देखो एम्पियर धारा की वीमा होती है ए और समय की होती है टी, और वीमा को हमेशा बड़े ब्रैकेट के अंदर, बड़े कोष्टक के अंदर लिखा जाता है, तो इसलिए इसको इस प्रकार लिख देते हैं। अब वीडियो को क्या करना है, समझने के बाद रोकना है और आपको परिभाषा फेयर में कंप्लीट करनी है, इसको कंप्लीट करना जरूर है। अब देखो जो आपकी अगली हेडिंग है वो है इलेक्ट्रॉन सिद्धांत। अब इलेक्ट्रॉन सिद्धांत को समझते हैं, थ्योरी आपको बगल में दिख रही होगी, लेकिन पहले आप समझ लीजिए, उसके बाद थ्योरी नोट करना। तो देखो आपसे क्या कह रहा है, इलेक्ट्रॉन सिद्धांत में क्या होता है कि आधुनिक जो परिकल्पना है, आवेश की जो आधुनिक परिकल्पना है, उसी को हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रॉन सिद्धांत। इसके अनुसार क्या होता है, प्रत्येक जो पदार्थ होता है, प्रत्येक पदार्थ वह छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना है। कण जो होते हैं वो छोटे-छोटे परमाणुओं से मिलकर बने हैं, परमाणुओं से मिलकर बने हैं। और परमाणु में तीन प्रकार के कण पाए जाते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। ये क्या होते हैं कि जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं वो परमाणु के भीतर उसके एक सूक्ष्म केंद्र में, एक सूक्ष्म स्थान में, या जिसको भारी इसका पदार्थ का भारी भाग कहा जाता है, उसमें स्थित होते हैं। इसमें कौन-कौन स्थित है, इसको बोलते हैं नाभिक। इसमें पाए जाते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। और इलेक्ट्रॉन जो होते हैं इसके चारों ओर बाहरी कक्षाओं में चक्कर लगाते रहते हैं, इस प्रकार, इस प्रकार चक्कर लगाते रहते हैं। ठीक है, तो ये जो भारी भाग होता है इसको कहते हैं नाभिक। इसमें कौन-कौन पाया जाता है, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। प्रोटॉन पर धनावेश, न्यूट्रॉन पर कोई आवेश नहीं, तो नाभिक कैसा हो गया, धनावेशित हो गया। इलेक्ट्रॉन पर क्या होते हैं, माइनस चार्ज होता है, निगेटिव आवेश होता है।
तो इसकी बाहरी कक्षाओं में क्या हो गया, निगेटिव ऋणात्मक चार्ज हो गया। इलेक्ट्रॉन पर जितना आवेश होता है, जैसे प्रोटॉन पर जो आवेश होता है वो ई होता है प्लस का, और इलेक्ट्रॉन पर जो होता है वो होता है ई होता है माइनस का। ई का मान होता है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, जिसको मूल आवेश कहते हैं। अभी आगे परिभाषा बताएंगे मूल आवेश की। इतने कूलाम होता है ये प्लस का, और ये होता है माइनस का वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस के nineteen coulomb. Number of proton जो होती है परमाणु में वो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के बराबर होती है, मतलब प्रोटॉनों की संख्या और इलेक्ट्रॉनों की संख्या किसी पदार्थ में हमेशा बराबर होती है। तो ये तो हो गए आपके बराबर। अब इसके कारण क्या होता है कि धन आवेश भी इनके आवेश की मात्राएं बराबर, number of electron equal to number of proton के, number of electron number of proton के, मतलब जितने धनात्मक आवेश उतने ऋणात्मक आवेश। इससे क्या होता है, प्रत्येक पदार्थ जो होता है परमाणु, परमाणु जो होता है वो समान अवस्था में क्या होता है, उदासीन होता है, उदासीन है समान अवस्था में सामान्यतः। होता क्या है कि जब इससे क्या किया जाता है, इलेक्ट्रॉन निकाल दिए जाते हैं, इलेक्ट्रॉन की कमी आ जाए, कमी किसकी, इलेक्ट्रॉनों की। तो जब इससे इलेक्ट्रॉन निकाल दिए जाएंगे तो इलेक्ट्रॉनों की कमी आ गई, बढ़ कौन गया, प्रोटॉन, तो क्या ऐसा आवेश हो जाएगा, तो ये परमाणु पे धनात्मक आवेश हो जाएगा। जबकि अगर इलेक्ट्रॉन इसमें क्या किए जाए, डाल दिए जाए, मतलब अधिकता हो, अधिकता कर दी जाए, तो कैसा चार्ज होगा, माइनस का चार्ज हो जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन अधिक है, इसका मतलब कौन सा आवेश अधिक है, ऋण आवेश, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर कैसा आवेश, ऋणात्मक आवेश। ठीक है, तो इसी थ्योरी को क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉन सिद्धांत कहते हैं। आपसे कभी न्यूमेरिकल में पूछेगा कि इलेक्ट्रॉनों की अधिकता अगर हो रही है तो क्या होगा, कैसा आवेश होगा, तो आप बताएंगे कि इलेक्ट्रॉनों की अधिकता है तो कैसा आवेश होगा, ऋणात्मक आवेश होगा। कहेगा इलेक्ट्रॉनों की कमी है तो आवेश की प्रकृति बताइए, तो इलेक्ट्रॉनों की कमी है तो आवेश की प्रकृति बताना है कैसे होगी, धनात्मक होगी। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो को रोके, बगल में आपको थ्योरी दे रहा है, उसको आप क्या करें, नोट कर लें। देखो समझते हैं वैद्युत आवेश संरक्षण। देखो वैद्युत आवेश संरक्षण क्या होता है कि वैद्युत आवेश संरक्षण के अनुसार आपसे कहता है कि ना तो आवेश को क्या किया जा सकता है, आवेश जो है उसको ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही आवेश को नष्ट किया जा सकता है। केवल इसे क्या किया जा सकता है, एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ में स्थानांतरित किया जा सकता है। इसी को क्या कहते हैं, आवेश संरक्षण कहते हैं। स्थानांतरित कैसे किया जा सकता है कि जैसे ये दो पदार्थ दिए गए हैं, ठीक है, इसको इनको दोनों को जब आपस में रब करते हैं, रगड़ते हैं, तो इससे इलेक्ट्रॉन या तो इसमें आ जाएगा और या तो इससे इलेक्ट्रॉन इसमें चला जाएगा। मतलब आवेश एक से दूसरे में जा रहा है, ना तो उत्पन्न किया जा रहा है और ना ही नष्ट किया जा, जा रहा है। इसके बाद बात करते हैं मूल आवेश की। आवेश संरक्षण के बाद अगर हम लोग बात करें किसकी, मूल आवेश की, तो देखो समझो मूल आवेश क्या होता है। मूल आवेश, देखो मूल आवेश क्या होता है, कहता है वह छोटे से छोटा आवेश जो किसी आवेशित पदार्थ में हो सकता है मूल आवेश कहलाता है। मतलब इसको समझिए कि जैसे ही कोई पदार्थ है, ठीक है, ये कोई पदार्थ है, अभी ये समान अवस्था में है, मतलब ना तो इसमें, ये इसमें धनात्मक आवेश अधिक है ना तो ऋणात्मक आवेश अधिक है। ये अभी किस अवस्था में है? अपनी समान अवस्था में, मतलब विद्युत उदासीन है। हुआ क्या कि जब इससे इलेक्ट्रॉन, या तो इससे हम एक इलेक्ट्रॉन ले जाएं बाहर, या तो एक इलेक्ट्रॉन डाल रहे हैं अंदर, मतलब कम से कम इसको आवेशित करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक इलेक्ट्रॉन को या तो निकालना पड़ेगा या तो एक इलेक्ट्रॉन डालना पड़ेगा, कम से कम। इससे कम ना तो हम कर आवेशित नहीं कर सकते। तो एक इलेक्ट्रॉन के बराबर जो आवेश होता है वही क्या कहलाता है, मूल आवेश कहलाता है। मतलब किसी भी आवेशित वस्तु में कम से कम ई आवेश होना चाहिए और ई का मान होता है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। तो मूल आवेश में वही परिभाषा होगी, वह छोटे से छोटा आवेश जो किसी आवेशित वस्तु में हो सकता है क्या कहलाता है, मूल आवेश कहलाता है। वह छोटे से छोटा आवेश जो किसी आवेशित वस्तु में हो सकता है मूल आवेश कहलाता है। इसे स्मॉल ई से प्रदर्शित करते हैं। इसका मान one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम होता है। ये हो गया। इसके बाद बात करें अगर हम लोग आवेश के क्वांटीकरण, परमाणुकता अथवा क्वांटम प्रकृति की। आवेश के क्वांटीकरण, परमाणुकता अथवा क्वांटम प्रकृति की, क्वांटीकरण इसी को बोल देते हैं परमाणुकता अथवा क्वांटम प्रकृति। तो देखिए समझिए कि आवेश का क्वांटीकरण क्या होता है। देखो होता क्या है कि किसी भी पदार्थ में आवेश या तो एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा या आएगा, या तो एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा या तो आएगा, निकलेगा तो इतना धनात्मक आवेश आएगा तो इतना ऋणात्मक आवेश, या तो क्या होंगे दो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे या तो आएंगे, निकलेगा तो प्लस के टू ई और अगर आएगा इलेक्ट्रॉन तो क्या होगा माइनस के टू ई, या तो क्या होगा प्लस माइनस थ्री, इस टाइप से चलता रहेगा। इसका मतलब आवेश को अनिश्चित रूप से विभाजित नहीं किया जा सकता, हमेशा वो ई का पूर्ण गुणक चलता है, पूर्णांक में होगा एक दो तीन, ऐसा नहीं zero point five E zero point three E, इस टाइप से नहीं किया जा सकता। तो आवेश के क्वांटीकरण में आपको यही बताया गया है कि आवेश को या किसी भी आवेश को अनिश्चित रूप से विभाजित नहीं किया जा सकता। ठीक है, यह सदैव स्मॉल ई का पूर्ण गुणज होता है, अर्थात किसी भी पदार्थ पर आवेश सदैव क्या होगा, प्लस के ई ई प्लस के two E plus minus two E plus minus three dot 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 कुछ भी हो सकता है। और कभी भी किसी भी पदार्थ पर zero point five E plus minus zero point या वन पॉइंट फाइव ई इस टाइप का नहीं हो सकता है। इसी से देखो हमारा फार्मूला बना है कि जो आवेश होता है क्यू बराबर वो होता है एन ई, जहां एन क्या है पूर्णांक संख्या है, मतलब एक दो तीन चार। एक इलेक्ट्रॉन की कमी है ज़्यादा तो एक इलेक्ट्रॉन अगर कम है तो धनात्मक होगा, प्लस के यहाँ पे टू वन ई, दो होगा तो दो टू ई, इस टाइप से चलते रहेंगे। तो इसी से ये फार्मूला बना क्यू अपॉन क्यू बराबर एन ई। आपको इस चैप्टर में पहले यूनिट में और सेकेंड यूनिट में दोनों में इस फार्मूले की आपको ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, मतलब स्थिर आवेश तो पढ़ ही रहे हैं वैद्युत स्थिति की चार चैप्टर, इसमें तो इसकी ज़रूरत है ही। इसके बाद क्या होगी, जब वैद्युत गति पढ़ेंगे क्या, वैद्युत चालन, तो उसमें भी आपको इसकी आवश्यकता पड़ेगी। तो ये आवेश का क्वांटीकरण उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही। कल फिर फिजिक्स की नेक्स्ट क्लास में आप लोगों के सामने फिर से हाजिर होंगे नया वीडियो लेके, और उम्मीद करते हैं आप सभी को ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों से शेयर करें और रेगुलर पढ़ाई करते रहो, फेयर ज़रूर बना लें, क्योंकि जिस दिन विद्यालय ओपन होगा तो <clears throat> ये समय आपका बर्बाद चला, बर्बाद ना जाए, ठीक है, इसका आप सही से सदुपयोग कर सकें, इसलिए हम आपके सामने ये फिजिक्स की क्लास या मैथ की क्लासें लेके हाजिर हो रहे हैं। तो इनका आप लोग भरपूर लाभ उठाएं, जिससे हमें भी लगेगा कि हाँ हमारी मेहनत सफल जा रही है। ठीक है, वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। ठीक है, कल फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।